हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो सेशन में हम डिटेल से डिस्कस करने वाले हैं CCMN counselling में मैथमेटिक्स वाले स्टूडेंट को चॉइस फिलिंग ऑर्डर किस तरह से सेट करना होगा, जिनका नॉर्मल बीएससी है उनको किस तरह से ऑर्डर सेट करना है, जिनका बीएससी इन मैथमेटिक्स या बीएससी ऑनर्स मैथमेटिक्स है उनका ऑर्डर क्या होगा, या फिर जो स्टूडेंट प्लेसमेंट लेना चाहते हैं या प्योर मैथमेटिक्स में टॉप इंस्टीट्यूट में स्टडी करना चाहते हैं, टॉप एनआईटी लेना चाहते हैं, उनको ऑर्डर किस तरह से सेट करना होगा। इन तमाम सवालों पर स्टूडेंट्स हम डिटेल से डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक जरूर वॉच करना। तो सबसे पहले तो स्टूडेंट्स हम बात करते हैं उन स्टूडेंट्स के लिए जिनका नॉर्मल बीएससी है। नॉर्मल बीएससी मैंने आपको बहुत सारे वीडियो में बताया कि जिनके फाइनल ईयर में दो सब्जेक्ट होते हैं या फिर तीन सब्जेक्ट होते हैं, उनका बीएससी जो है वो नॉर्मल बीएससी होता है। तो नॉर्मल बीएससी वालों के पास लगभग 17 चॉइस आती है। जैसे ही आप रजिस्टर करते हैं CCMN counselling में तो आपके सामने 17 चॉइस आती है, लेकिन उनमें एक चॉइस तो आपका DAIT metallurgy science होता है और एक जो चॉइस है वो आपका एनआईटी राउरकेला में ऑटोमोस्फेयर साइंस है। तो मैं इस पूरे वीडियो में इन दोनों ब्रांच को इंक्लूड नहीं कर रहा हूँ, मैं केवल कोर ब्रांच की बात करूँगा, केवल मैथमेटिक्स या मैथ्स एंड कंप्यूटिंग या अप्लाइड मैथमेटिक्स के डिपार्टमेंट की बात करने वाला हूँ। तो इसमें से स्टूडेंट आपके पास जो मैथ्स डिपार्टमेंट में 15 चॉइस अवेलेबल रहेगी, मतलब 17 में से 15 चॉइस रहेगी जिनमें मैथमेटिक्स डिपार्टमेंट है। स्पेशलाइजेशन को मैं इंक्लूड नहीं कर रहा हूँ। तो इसमें स्टूडेंट आपको मैं ये भी क्लियर कर दूँ कि जिनका बीएससी नॉर्मल है, जिनका बीएससी नॉर्मल है वो एनआईटी तिरुचि में, एनआईटी दुर्गापुर में और एनआईटी रायपुर में एलिजिबल नहीं है। एनआईटी रायपुर, एनआईटी तिरुचि और एनआईटी दुर्गापुर में नॉर्मल बीएससी वाले स्टूडेंट MSc Mathematics के लिए इन एनआईटीज़ में एलिजिबल नहीं है। बाकी जो स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं 14 एनआईटीज़ या इंस्टीट्यूट, इनमें आप एलिजिबल हैं। तो आपको स्टूडेंट मैं दो तरह से डिवाइड करता हूँ। एक तो वे स्टूडेंट जो टॉप इंस्टीट्यूट में स्टडी करना चाहते हैं, टॉप इंस्टीट्यूट में स्टडी करना चाहते हैं। एक वे स्टूडेंट जो मैथ्स एंड कंप्यूटिंग ब्रांच लेना चाहते हैं या फिर प्लेसमेंट के अकॉर्डिंग जो है एनआईटीज़ को रखना चाहते हैं। तो स्टूडेंट्स आप दोनों देख पा रहे होंगे। अगर आप टॉप एनआईटी में पढ़ना चाहते हैं, आपको लगता है कि भाई मैथमेटिक्स भी मिल जाए या अप्लाइड मैथमेटिक्स भी मिल जाए, प्योर मैथमेटिक्स मिल जाए, तो उसके अकॉर्डिंग आप जो है अपना चॉइस फिलिंग जो है सेट कर सकते हैं। तो जैसा कि स्टूडेंट्स आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, अगर आप मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटिंग में इंटरेस्टेड हैं या फिर आप प्लेसमेंट में इंटरेस्टेड हैं तो पहले आप NIT Warangal maths and computing रख सकते हैं, उसके बाद में एनआईटी इलाहाबाद का मैथ्स एंड कंप्यूटिंग का प्रोग्राम आप रख सकते हैं। इसके बाद में स्टूडेंट्स आप एनआईटी हमीरपुर रख सकते हैं, उसके बाद में एनआईटी वारंगल रख सकते हैं अप्लाइड मैथमेटिक्स, और उसके बाद में आपका एनआईटी राउरकेला आ जाएगा, एनआईटी कलीकट आ जाएगा, एमएनआईटी जयपुर आ जाएगा, नागपुर आ जाएगा, जमशेदपुर आ जाएगा, और इसी प्रकार आप मिडल एनआईटी रख दो। उस बाद में आप नॉर्थ ईस्ट जोन के एनआईटी या सिल्ट पंजाब वगैरह आप रख सकते हैं। इसी प्रकार स्टूडेंट्स अगर आप चाहते हैं कि मेरे को प्योर मैथमेटिक्स में ही पढ़ना है, कि मेरे को प्योर मैथमेटिक्स में ही पढ़ना है, तब आप स्टूडेंट्स फर्स्ट नंबर पे जो है एनआईटी राउरकेला रख सकते हैं, उसके बाद में आप एनआईटी कलिकट रख सकते हैं, उसके बाद में आप एमएनआईटी जयपुर रख सकते हैं, उसके बाद में नागपुर रख सकते हैं, जमशेदपुर, जालंधर, शिवपुर, सिलचर ये रख सकते हैं। या फिर स्टूडेंट्स आप दोनों ही ब्रांच में इंटरेस्टेड हैं लेकिन आप चाहते हैं कि मेरे को बेस्ट से बेस्ट इंस्टीट्यूट अलॉट हो, तो स्टूडेंट्स आप जो है नॉर्मली जो ये जनरल ऑर्डर है ये आप रख सकते हैं। पहले आप एनआईटी वरंगल या राउरकेला को रख सकते हैं, उसके बाद में आप कलिकट, जयपुर, इलाहाबाद, नागपुर, हमीरपुर ये वाला जो ऑर्डर आप रख सकते हैं। ये एक जनरल ऑर्डर है स्टूडेंट्स। ये ऑर्डर चाहे आपका मैथ्स एंड कंप्यूटिंग का हो, चाहे आपका दोनों का मिक्सिंग वाला हो, दोनों ही ऑर्डर जो मैंने बनाए हैं आपके लिए, प्लेसमेंट वाला और टॉप इंस्टीट्यूट वाला, दोनों ही ऑर्डर इस तरीके से सेट किए हुए हैं कि आपकी जो रैंक है, आपकी जितनी भी जो रैंक है या फिर कोई भी आपकी कैटेगरी है, उसके अकॉर्डिंग आपको बेस्ट से बेस्ट इंस्टीट्यूट अलॉट हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं उन स्टूडेंट्स के लिए जिनका बीएससी ऑनर्स है या फिर बीएससी इन मैथमेटिक्स है, तो उन स्टूडेंट्स का भी लगभग जो है ऑर्डर इसी प्रकार रहने वाला है जैसा कि स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं। लेकिन जो बीएससी ऑनर्स वाले हैं या फिर बीएससी इन मैथमेटिक्स उनका डिग्री है, वो तीन एनआईटी में भी एलिजिबल है। कौन सी? तिरुचि में भी एलिजिबल है, दुर्गापुर में भी एलिजिबल है और रायपुर में भी एलिजिबल है। मतलब कि आपको मैं सरल शब्दों में क्लियर कर दूं कि जिनका बीएससी ऑनर्स है या फिर बीएससी इन मैथमेटिक्स है, वे स्टूडेंट मैथ्स के सभी डिपार्टमेंट में एलिजिबल हैं, यानी सभी एनआईटीज़ के मैथमेटिक्स डिपार्टमेंट में एलिजिबल है। हालांकि बहुत सारे एनआईटीज़ में मैथमेटिक्स डिपार्टमेंट नहीं है, जैसे एनआईटी श्रीनगर है, एनआईटी सिक्किम है, एनआईटी नागालैंड है, एनआईटी सूरतकल है, लेकिन जिनमें मैथमेटिक्स है उनमें सभी में वो एलिजिबल हैं। तो आप स्टूडेंट्स अगर जो स्टूडेंट प्योर मैथमेटिक्स में पढ़ना चाहते हैं वो फर्स्ट नंबर पे एनआईटी तिरुचि रख सकते हैं, सेकंड नंबर पे एनआईटी राउरकेला रख सकते हैं, उसके बाद में आप जो है एनआईटी कलिकट, एनआईटी जयपुर रख सकते हैं। या फिर या फिर जो स्टूडेंट प्लेसमेंट देखना चाहते हैं तो आप फर्स्ट नंबर पे एनआईटी वरंगल रख सकते हैं कंप्यूटिंग, उसके बाद में अप्लाइड रख सकते हैं, उसके बाद में आप भी इलाहाबाद रख सकते हैं, उसके बाद में हमीरपुर रख सकते हैं या फिर वारंगल का अप्लाइड मैथ्स रख सकते हैं। इनको आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग अप डाउन कर सकते हैं। और उसके बाद में तिरुचि राउरकेला रख सकते हैं। अगर आप प्योर में ही इंटरेस्टेड हैं तो आप पहले आप राउरकेला कलिकट रख सकते हैं, उसके बाद में जयपुर रख सकते हैं, नागपुर, जमशेदपुर, जालंधर रख सकते हैं। ये मैंने आपको समझा दिया प्योर मैथमेटिक्स किस में है और मैथ्स एंड कंप्यूटिंग या स्पेशलाइजेशन किस में है, ये आपने अच्छे से देख लिया होगा। आपका जो इंटरेस्ट है उसके अकॉर्डिंग आपको चॉइस फिलिंग ऑर्डर सेट करना है। अगर आपका प्योर मैथमेटिक्स में है तो आपको प्योर मैथमेटिक्स के एनआईटीज़ आपको ऊपर रखने होंगे, अगर आपका कंप्यूटिंग में है तो कंप्यूटिंग के ब्रांच आपको ऊपर रखने होंगे। और स्टूडेंट्स इसके साथ ही आपको मैं क्लियर कर दूंगी, अगर आपको कोई भी एनआईटी अलॉट होता है, मान लो आपको आठ नंबर का एनआईटी जयपुर आपको अलॉट होता है तो आठ नंबर से नीचे वाले सारे एनआईटी कैंसिल हो जाएंगे, आप नीचे नहीं आ सकते। जो भी एनआईटी मिलेगी उससे नीचे नहीं आ सकते, उससे ऊपर जा सकते हैं। इसको बोलते हैं अपग्रेडिंग या फ्लोटिंग। कभी भी आप नीचे नहीं आ सकते। हाँ, आपके पास ऑप्शन मिलेगा, आप स्पेशल राउंड में रजिस्टर करके फिर से अपना चॉइस फिलिंग चेंज कर पाएंगे। ये आपको एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिलेगी स्टूडेंट्स। I hope कि स्टूडेंट्स ये इन्फॉर्मेशन आपको बेहद पसंद आई होगी। अगर आपका और भी कोई डाउट है या और भी कोई सवाल है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। हेलो स्टूडेंट्स, अगर आप भी पूरे काउंसलिंग प्रोसेस में निष्फिक्र रहना चाहते हैं, पूरा काउंसलिंग प्रोसेस आप हमारे साथ डील करना चाहते हैं, तो स्टूडेंट्स इसके लिए आपको subscribtion लेना होगा। और subscribtion लेने के बाद में स्टूडेंट्स आपके पूरे काउंसलिंग प्रोसेस को हम हैंडल करेंगे, एडमिशन फॉर्म से लेकर आपका लास्ट ऑफर लेटर नहीं मिलता, आपका फर्स्ट क्लास नहीं होती है आईआईटी एनआईटी में, तब तक आपका पूरा हेल्प सपोर्ट हम स्टूडेंट्स आपको प्रोवाइड करवाएंगे। एडमिशन फॉर्म कैसे सबमिट करना है, choice filling order कैसे सेट करना है, इसमें डॉक्यूमेंट कैसे वेरीफाई करने हैं और आपका फाइनल सबमिट होने से पहले हम खुद क्रॉस चेक करेंगे। इसके बाद में सीट मिलने के बाद में सीट को अपग्रेड कैसे करना है, फ्रीज कैसे करना है, विड्रॉल कैसे करना है, अगले राउंड में कैसे पार्टिसिपेट करना है और डॉक्यूमेंट वेरीफाई कैसे करने हैं, फिजिकल रिपोर्टिंग में हमें क्या-क्या करना होगा और ऑफर लेटर कैसे हमें मिलेगा। इन तमाम स्टेप स्टूडेंट्स आपको प्रॉपर गाइडेंस, ऑथेंटिक कंसल्टेंसी आपको मेरे द्वारा मिलती रहेगी। और कभी भी आप पर्सनली मेरे से कॉल करके अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं, कॉलेज को लेकर, प्लेसमेंट को लेकर, करियर अपॉर्चुनिटी को लेकर या किसी भी प्रकार के डाउट जो है आप क्लियर कर सकते हैं स्टूडेंट्स से। अगर आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, अगर आप हमारा मेंबरशिप लेना चाहते हैं तो आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पे आकर आप रजिस्टर कर सकते हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप हमारे official website पर रजिस्टर करते हैं तो स्टूडेंट्स आपको प्रॉपर एक बिल रिसिप्ट मिलेगा जो आपकी ईमेल पे आ जाएगा और जो फीस है कितनी है आईआईटी जेम काउंसलिंग के लिए कितनी है, CCMN के लिए कितनी है, ये सारा डिटेल आपको वेबसाइट पे मिल जाएगा। आईआईटी जेम काउंसलिंग की अभी न्यूनतम फीस आप पे करके रजिस्टर कर सकते हो। कुछ दिन बाद में ये जो फीस है वो इंक्रीज हो जाएगी स्टूडेंट से। अदरवाइज आप व्हाट्सअप कर सकते हो, व्हाट्सअप पर आपको और अधिक जानकारी या वेबसाइट का लिंक वगैरह आपको असिस्टेंट के द्वारा प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। Thank you.